पर आये हुआ था ठीक है वो था लूमिंग फेनामेना लूमिंग घटना इसको बताना था फाइब मार्ट किसको लूमिंग घटना था अब लूमिंग घटना किस से जुड़ा हुआ है सबसे इंपॉर्टन चीज तो वह है देखिए आपने सुना होगा म्रग मरीचिका या मिराज ठीक है मिराज फॉर्मेशन आपने सुना है जो मिराज होता है वो आपने बिल्कुल सुना होगा और आपने पूर्ण आंत्रिक पर पर परहरतन क्या है कि इंप्वाद ही समझना पड़ेगा तो लूमिंग घटनास को पर रहे से पहलेगा हमें थोड़ा सा अ पूर्ण आंत्रिक परवरतन को समझना पड़ेगा ठीक है और इसी के सांत मैं लूमिंग के सांति ही आपको जो रेगिस्तान की वरीचिका है उसको को भी इसी लेक्षर में समझाते हैं ताकि आपका ओल्मोस्ट पॉर्शन ही क्लियर रहेंगे तो देखिए अब यहां पर हम बात करेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं कूण आंत्रिक परहोरतन क्यकोंको सबसेडरेंगे इसको क्या वी इसको Pepsi इसके सदंसे विरल माध्य में प्रवेश करे हैं उस समय उसका आपतन कौन का मान क्रांतिक कोन के मान से अधिक हो तो इस इस्तिती में क्या होगा ? इस इस्तिती में जो प्रकाश किरण है वो सघन से विरल माध्यम में प्रवेश नहीं करेगी बलकि सघन माध्यम में ही वापस लोट जाएगी प्रकाश का ओर आंत परावरतन जो रहा है यहां पर क्या हो रहा है यहां पर परावरतन思दन क्या हो रहा है जो आपतर कोन है, आपतर कोन का मान क्रांतिक कोन के मान से अधिक है, ऐसी स्तिती में प्रिकाश करण सनन से विरल माध्य में प्रवेश नहीं करेगी, बलकि उसी माध्य में सनन माध्य में वापस लोड़ जाएगी, इसी घटना को प्रिकाश का पूर्ण आंतरिक परवरतन या जा सकते हैं और आपसे पूना आंतिक पड़ावर्तन भी पूछा दा वांगस में तो इतना कर दीजीगा चाहिए आप्तन कोण किस से बड़ा होना चाहिए कि अब करांतिक कोण के होता है तो देखिए प्रकाश करण कोन से कुन से माध्य में जा रही प्रकाश करण सघन से विरल माध्य में जा देखिए गड़ेए एसी स्थिती में क्या होता है सघन से विरल माध्य में जाने पर दो कुन सब चलते है जब प्रकाश करण कोन से विरल में जाएगी ठीक है विरल सगह तो अभी रंब की और जुकेगी ठीक है पहले चीछीज सर्ट के निया और जब वो सघंद से विरल में जाएगी सघंद से विरल में जब जाएगी तो अभी लंग से दूर हटेगी अभी लंग से दूर हटेगी अगर विरल से सघंद में जाती है तो परकाश करण ऐसे आती है और इसकी तरफ जुब जाती हूं कि यह आपका अभी लंग है अभी ल लेकिद सनम से विलल में आई तो अभिलम से दूर इटेगी तो देखिए पहले किरांतिक कोण के डेफिनेशन समझेगे माल दीजिए हमने इस कोण पर प्रकाश करण को आपतित का या विलम से दूर इटेगी तो यह ऐसे चली गई अब यहां पर आप वरतन कोण यह अब लगभभ है तो इन दोनों के बीचे कोन कोन कहलाएगा अप वरतन कोण है अब हम जब इसके माल कुछछा बढ़ाता जाएगे माल वेसको मैं यहाँ सा सब्सक्राइबब सब्सक्राइब कि आप वरत्यत्प्रकाष करें अब देखें एक इंपोर्टेंट चींग यहां पर यह मिलेगी कि यह जो अप्वरत्न कौन बना आप वरत्न कौन को आर चे दरशान यह यह इंगल कितना डिगरी का बना 90 इए इसा स्थितिक और बोलते हैं क्रांथिक कोंट अब देखिए क्रांतिक कोण की डेफिनिशन समझें तो क्रांतिक कोण की डेफिनिशन मलेगी जब प्रगास्टन से विरल माध्य में प्रवेश करती है उस समय जदि उस समय वह स्तति जिसके संगत ऐसा कोई आपतन कोण जिस विशेश आपतन कोण पर अफ्रतन कोण का मान के इतना डिगरी का हो 90 डिगरी का हो उस आपतन कोण को कौन सा कोण बोलते हैं इसका मतलब आई सीक्वल देन आर इक्वल देन 90 डिगरी के जब प्रगासर में आपन कोंड का वहिशे शंद कोण से इसे कुन कों Ở लेकर कोण कोर कुन को आई जी कितना विभी, नहीं ठो होंगया नाइटी तो से आपको करान्तिक Comics डेफिंशन के लिए अब आंको कुन प्रवातन की डेफिनिशन पतन गया थी कि जब प्रकास्त्रांड सहंध से गरल मांद्य में प्रवेश करती है और उस σαςमय आप्तन कौन का मान क्रांतिक कौन से अधिक है, मतलब यह क्रांतिक कौन है, अब आप्तन कौन में बढ़ा दू यहां, यह था, मैंने यहां से प्रकाश करना आप्तित करें, मतलब मैंने आप्तन कौन का मान बढ़ा दिया, तो आप्तन कौन किस से जादा है, क्रांतिक कौन से जादा है कि वाला कॉन अब इसी इस्तिती में देखो अब फरतन हो रहाँ था तो यह प्रकाश करण नबब डिदी का इंगल बना कर जा रही थी लेकिन जब क्रांधिक कौन से आपन कौन का मान जादा हो जाएगा तो यह इस तरह प्रवेश नहीं करेगी और तो यह इस तरह आएगा ऐसी इस्तिती में जो प्रकाश करण है वो इस तरफ जाएगी नहीं तो अब परतन की जगह क्या हो रहा है तो इस घंटना को बोलते है टोटर एंटर्डर्न रिफ्लेक्शन और आंत्रिक परा परतन फिरसे डफिनिशन सुनिए कि जब प्रकाश करण से ब्रन माद् गुल्ण वापस लोटाती है प्रकास जुड़ इस घंटना को प्रकास का पूर्ण आंत्रिक परा परतन कहा चाहता है इस डट क्लिर अब हम समझते हैं लूमिंग को लूमिंग इसी से जुड़ा हुआ फिनामेना है छी कर लूमिंग जो आपका है वो इसी से जुड़ा तो देखिए, लूमी को समझते हैं, ताइम मार्क्स में आये हो कुछन, लिखना किसा था, वो यह हम बता देगे, तो लूमी में सबसे पिला, इसके डेफिनेशन क्या परीगे, लूमी की, ठीक है, तो डेफिनेशन देखते हैं, देखो, कभी-कभी बहुत थंडे प्रदेशो में, बहुत थंडे देशों में, समुद्र, एवं, बर्फ, बर्फ के आसपास, ठीक है, बर्फ के आसपास में, दूर की वस्तु हैं, आसपास में, दूर की वस्तु हैं, आसमान में, मतलब दूर की वस्तु हैं, थोड़ा उपर, आसमान में, आस्मान में उल्टी लटकी हुईडी प्रतीत होती हैं इस घटना को थंडे प्रदेशों की मरीचिका या लूमिंग कहते हैं समुद्र या इवां बर्फ के आसपास में दूर की बश्तों आसपास के चेत्र में दूर की वस्तों थोड़ा ऊपर आसमान में उल्टी लटकी प्रतीत होती हैं इस घटना वो ठेड़ने प्रदेशों में मरीची के लूमिंग कहा जाता है इसरे चलियर ये इसके definition हुए ऐसा क्यों होता है इसके पीछे का reason क्या है वो भी हमें समझना पड़ेगा इसके पीछे का reason क्या है ऐसा क्यों होता है लूमिंग में प्रवरतन पर अधारिया देखना है कैसे ठीक है तो यहां पर क्लियर कर देना कैसे चीजे होती है तो देखिए ठंडे प्रदेशों में क्या होता है इससे आगे बढ़ते हैं ठंडे प्रदेशों में जंगली इस टाइप के स्थती बनती है माल देखिए समुद्र का जले है यह कोई ठंडा प्रदेश है ठंडे प्रदेशों में आपने जवर्फी पढ़ी है कौन से अंडार्क्तिक आर्केटिक वाला एरिया आता है चीक है अब यहां पर माल देखिए कि कोई कोई वस्तु यह कोई वस्तु इस तरीके सा रख्यों है यहां पर रख्यों क्लियर ठीक और कोई व्यक्ति यहां पर खड़ा हुआ है ठीक है यह माले लेता है यह अनको यहां ना दिखाते हो गहां दिखाई देखी यहां दिखाई देखी कि के से यहां पर दिखने देगे तो ठंडे प्रदेशों में क्या होता है कि अब प्रकाश करण आती है तो जो उपर की वायू होती है यहां पर जादा गर्म जो तो यहां पर निश्ली सतही वायू केसी है ठंडी है जो माध्यम घंडा है वो केसा है विरल जो तो एसी स्थिती में क्या होगा इस स्थिती में क्या होगा इस वस्तु से जो प्रकाश करने चलेंगी मंल इस वस्तु से प्रकाश करने चल रही है इसको इसको एसवाज प्रदंट करता हूं इससे प्रकाश करने चलिए ठीक है तो ये प्रकाश करने और ध्यान रखेगा जो माध्यम विरल होता है उसका अप्वरतनांग के जाधा होता है और जो माध्यम सधन होता है उसका अप्वरतनांग के तम होता है ठीक है अप्वरतनांग भी आप पढ़ोगे लेकिन आप इस त ब्रकाष क्रण सघंभ माध्यम से प्रवेश नहीं कर पाती है बल्कि पूरा परावर्तम की घट्टा के कारण यह इसी दिशा में यहां पर वापस परावर्तित हो जाती है इस वाले area से क्या हुए यहीं पर प्रावर्तित होती है प्रावर्तित क्रणर में अब क्या होसाद्म क्या होगे लटकी है जो भी होता है वह से लूमिंग की घंट ना बोलते हैं, जैं लूमिंग का हाथ जाता है, तो अब इसको पूरा समझी किसके आगे और कैसे लिखेंगे, ठीके, मने जो बताया होता अब को क्लियर ही कितना लिखना था, पूर्ण आंत्रिक परावर्तन पराथ आ रही थे, लेकिन उसको आगे कैसे ल तो सगन से जब व्रण माध्य में जाती है, तो पूर्ण आंत्रिक परावर्तन के गानन, वो सगन से व्रrial माध्य में नहीं जा पाती है, बल्कि प्रकाश्करण परावर्तित हो जाती है, देखिए, ऐसे कई, अब जाना इउनको ओसता था, इस तरीके से, लेकिन वो पराव तो यहां पर उल्टी रटीर होती है इसी को ठंड़ प्रदेश के मलीशी का तहां जाता है तो उसके आगे आगे इतना ही लिखना था यह सतही वायू ठंडी होती है इसलिए सघन होती है विरल होती है वहां से आती नहीं प्रतीत उकर उपर से आती प्रतीत होता है इसलिए उसे बस तू या यह जो भी मतलब जहार वगरा जो भी रहेगा वो आस्मान में उल्टा लटका हुआ प्रतीत होता है यह जंदे प्रदेशों की मरीजी का मतलब वहाँ पर कोई चीज होती नहीं है बस उसे क्या होता है अभास होता है इतना क्लियर है सांथियों अब यह तो आपक्लियर हो गया इसी के कंपरिजन में मैं आपको गर्व प्रदेशों की मरीजी का बताता हूं मतलब रेगिस्तान की मरीजी का समझते हैं रेगिस्तान की मरीजी का इससे उल्टा है रेगिस्तान की मरीजी का क्या है इससे उल्टा है रेगिस्तान की मरीजी का में पूर्ण आंत्रिक परवतन की घटना के कारण दूर स्थित व्यक्ती को किसी पेड या वस्तू जो वहाँ पर रखी हुए रेगिस्तान में उसका उल्टा प्रतिम में नीचे जमीन में दिखाई देता है। इसलिए कभी कबार ऐसा लगता है कि कोई पेड ते दूर खड़ा है तो पेड इसमें खड़ा है पानी में खड़ा है ऐसा कई बार प्रतीत होता है इसे ही रेगिस्तान की मरीचिगा कहा जाता है। अब जो इसमें बूला वेसा अपने ही रता है और फूल इसमें घंड़ेशन का टेंइस सब्सक्राइब इस एक सब्सक्राइब होता है। तो थोब से ऐसे इसे प्राइब की तो कुछ लोग को लगेगा कि पता ही कि ऐसा के पीड़ लागें ठीक है तो इसका कर लेके थोड़ा सा तो इसकी जड़ा हो जाएंगे ठीक है तो जा लगले मित पेड़ा को दिखाई अब ये यह पर यह रेगिस्तां की पुर्य से जमीन प तो यहां पर करता है प्रिकास को सोखता है तो यहां पर क्या था सताही वायू ठंडी लेकिन यह भधरा सोखेगा प्रकास को मतलब उश्मा को तो सताही वायू कैसी हो जाएगी सकताही वायू यह पर कैसी होगी ससकताही वायू यहां पर सताही वायू है वो केसी रहेगी अपर हो जाएगी थेल थेली मजलेद लेके माल करके मावच के वह देखेंभा है, से यहां से प्रक्याश करने ना एक चीज़ने मन कुछ स्क्राइब ओगा है, शर्या करने यह और ये प्रक्याश करने उपर खेंडी व्यूर ये सधन इसो को दिखाई देगा जिभे इसको देखेंगे तो यहां से इसको ऐसे देख रहे हैं आंक से उनको यहांपर दिखाई जाती में तो यहां पर उपर दिखाई देता है इसको पूरा करते हैं रेगस्तान के समय पर क्या होताएं सत्क कर लेती है कि प्रगास को प्रड़ाती उसको गर्म हो जाती है इसले की रिखितान की म्रीचीका के नाम से जाना जाता है इसा हमारे वाईव मिटल से जोड़ी हुई एक तो रेकिस्तान के इबरग मरीची का वर यह आपको समझ में आया होगा मिलते हैं अगले लेक्चर में अगर आप कोई दोनों चाहिए समझ में आई है तो आप वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए मिलते हैं नेक्श लेक्चर में, thank you so much